अखिरकार बरतपुर में कसी लिया पोलिस ने शिकन जा साइबर ठगी को लेकर देश्वर में चर्चित है बरतपुर काफी प्रयासों के बाद भी साइबर ठगों पर नहीं पाया जा सका काबू लेकिन एसपी मृदूल का चावा ने जगाई है अब लोगों में एक नई उमीद उनके भरतपुर में जॉइन करते ही हो रही है एक के बाद एक बड़ी कारवाई साइबर ठगों के पूरे नेटवर्क को भस करने का मिशन है एसपी का जी एस्टी टीम और खोथाना पुलिस ने पाच साइबर ठगों को गिरफ्तार किया है साइबर ठगों के पास से पुलिस को मिला है जाली दस्तावेजों का जखीरा और जिस तरह की उमीद की जा रही थी एसपी से कुछ वैसे ही फॉर्म में दिखाई दे रहे हैं क्योंकि यह माना जाता है कि जब एक नया व्यक्ती नई जगा पर आता है तो फिर वो नई उमीदे भी अपने साथ लोगों की जोड़ता है एसपी म्रदुल कच्छावा और उनकी पूरी टीम नए कलेवर में दिखाई दिताबर तोर कारवाई की जारी है और हमाए साथ सेयोगी शिवेंदे सिन्फर माजू गया है शिवेंदे उमीद की जा रही थी म्रदुल कच्छावा से कुछ यही किस तरह से पूरी कारवाई की जारी है कैसे ये नेटवर्क को तोड़ने के लिए रणनीती तेयार की गई है ये बड़ी ख़बर है क्योंकि जो भरतपूर जिला है वो साइवर अपरादों के लिए पूरे देश में बदनाम हो चुका है एक जो जामतारा है जारखंड में वो और दूसरा राजस्तान का भरतपूर ये दोनों ऐसे इलाके हैं जिन में सबसे ज़्यादा साइवर ठगी की घटना हो रही है और काफी प्रयास राजस्तान पुलिस ने बरतपूर पुलिस ने बीटे दरों किया लेकिन कोई अच्छी सपलता नहीं मिलता ही उसका एकारण ये भी रहा कि कोशिस है कि अभी तक वरतपूर पुलिस में कि जब कोई घटना हो उसके बाद बोलो एक्टिव हो लेकिन जो वहां के नए एस्पी है मिलतुल कच्छाबा जिनोंने कुछ समय पहले ही जोइन किया है उनकी कोशिस यह है कि किसी घटना के होने के इंतजारते पहले ही इस पूरे नेटवर्क को कैसे तोड़ा जाए और उस कड़ी में हम देख रहे हैं कि कई बड़ी करवई हुई है यह जो करवई है इसमें भी बहुत बड़ा जाली दस्ताविजों का जगीरा पकड़ा गया है सिका और उम्मीद है कि इनसे जब पूचता चोगी तो और भी कई एहम खुलासे हो सकते हैं लेकिन बड़ी ख़पर यही है कि साइबर क्रेम पर कंट्रोल की सुरुआत बरत्पुर्म हो चुकी है और कई बड़ी करवई बड़ुल कच्छाबा के निर्देशन में बरत्पुर्म होई है लेकिन राजिस्तान बासी चुएंगे इस तरह से तो चर्चित ना ही रहे और कुछी इसी कड़ी में कावायत तेज कर दिये बहुत शुक्री आपका मैसा जुड़ने के लिए जानकारे